तो दोस्तों लिखे आए हूं मैं आपके लिए एक और computer hardware का interesting वडियो जिसमें मैं आपको बताने वाला हो कि हम अपने computer में graphic card कैसे install करते हैं साथी मैं आपको बताऊंगा कि यह graphic card कौन सा है और आपके system में कौन सा graphic card आपको लेना चाहिए graphic card हमारे system में क्यों जरूरी होता है औ मुझे यह कितने में मिला है और practically मैं इसे install करके भी दिखाने वाला सिस्टम के अंदर तो इन सारी बातों को अगर आपको जाना है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा मैं सतीश complete technology चैनल में आप सबका स्वागत काताओ चलिए शूरू करते computer hardware का interesting वीडियो लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताओ दोस्तों कि आप अगर नहीं है हमारे चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब का विटन दिख रहे हैं उसे क्लिक कीजिए और बेल आपको क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो को नोटिफिक्शन आपको टाइम लेखे मिले और साथी में हमारी वेबसाइट लेंबोप्रोड़ कोम जिसके कंप्यूटर हाडवेर का कोर्स और साथी में बहुत सारे कोर्से भी चल रहे हैं और इस लन्मोबोड़़ का एप्लिकेशन भी हमने लांच किया यानिकि एंड्रोइड मॉबाइल एप आपको मिल सीखना है तो आपको इस को जरूर करना चाहिए विद सर्ट अपिक आपको एक ओर्स मिलने वाला है फिलाल तो इतना ही अभी अपने टॉपिक तरफ बढ़ते जो कि है कि कंप्यूटर में हम अपने ग्राफिक काड कैसे इंस्टॉल कर सकते कौन सा इंस्टॉल करना चाहिए चलिए बढ़ते टॉपिक के और तो दोस्तों आईए जानते सबसे पहले हमारे सिस्टम में ग्राफिक काड की जरूरत क्यूं होती है ग्राफिक काड हम इसलिए इंसर्ट करते ताकि हम ग्राफिक स्वाप्टेर के उपर काम कर सके या फिर हम 3D गेम स्केल सके अगर आप गे अधार प्रीमियर प्रो ऐसे सॉफ्टेर यूज़ कर रहे है तो वहां पर जो इमेजेस या फिर वीडियो होते है वह एजडी की होते है दोस्तों हाइड डेफिनिशन राइट तो उसके लिए आपको ज़रूरत होता है ग्राफिक काड की क्योंकि आपका ग्राफिक काड का प्रोसेसर होता है वह आपके सीपियो के काडिनिट में काम करता है यानि कि यहां पे सीपियो का स्पीड बूश्ट होता है आपके जो इमेजेस वीडियो या जितनी भी 3D आपजेक्स है वह आपको स्क्रीन के ऊपर बहुत अच्छे से दिखते है और बिना लैक के हुए जरूत होती है सबसे पहले हमने जान लिया घ्राफिक काड की हमें जरूत क्यों है अगर आपको कुछ ऐसा काम करना जहां पे आपके पास 3D आपजेक्स है तो आपको गराफिक काड इंस्टॉल करना है आप कैसे इंस्टॉल करने यह जानेंगे लेकिन मैंने कौन सा ग्राफ यह चार जीबी का ग्रैफिक काड मैंने खरीदा है और मैं यहां पर गेम खिलना नहीं चाहता हूं मैं यहां पर एक्चुली हाइएंड ग्रैफिक्स यूज़ कर रहा हूँ जैसे कि मैं वीडियो एडिटिंग कैसे करता है बहुत सारी वीडियो में मेरे अलग-अलग-अलग- करने के लिए उसके उपर स्मूथली काम करने के लिए मुझे ग्रैफिक काड की ज़रूत थी तो मैंने यह फोर जीबी का एंविडिया का ग्रैफिक काड लिया यह मुझे लग-बख आठथ हजर में मिला है जो कि मैंने आप्लाइन मार्केट से खरीदा है दोस्तों अब से रहा है मैंने असंबल किया है तो मैं अभी आपको दिखाओ कि इस पीसे में इस מाइक कैसे लगां अब इस ग्रैपिक कार में मैं बनी यह चीप आ यही विग्रैपिक काड यह क्या है यह कoohी करने के लिए 5 51 की जौ कि जरूत है हुआ कि वीसी चैंग मतल भी आपको दिक इतना प्रोसेसिंग नहीं होता है तो उसमें इतना लोड नहीं आता ग्रैफिक प्रोसेशर के उपर तो फिर वर उसकीलिए कुलिंग फेंटर्ट नहीं होती लेकिन यहां पर क cheesy Centers की जो टे इतन IF अब आपको दीख रहा लेकिन यहां पर वीजीए नहीं दिख रहा है आपको जो कि मेनली आपको अलग-अलग ग्राफिक काड़ रहते हैं उसमें भी रहता है लेकिन यह अपडेटेड ग्राफिक काड़े जिसमें वीजीए तो रिमूव कर दिया गया है वीजीए के जोगा अभी सब लोग मैंने दिये जहां पर डीटेल में हाडवेर और सीख सकते हैं तो यहां पर मैं आपको बताओ कि ग्राफिक काड़ में यह जो गोल्डन पॉइंट दिख रहे हम इस एजी पी में लगाने वाले इस ग्राफिक काड़ को पावर की भी ज़रूत पड़ती है देखिए यह फोर्ज यहां पर मैं आपको दिखा हूँ यह पावर मैं यहां पर इंसर्ट कर रहा हूँ आप देख पा रहे होगे और इसे निकालते समय मैंने लगा दिया अभी आप देख पाऊगे इसे लगा निकालते समय मुझे इस नौच को प्रेस करना है जो आपको दिखा दे रहे हैं यहा आपका power आ जाता है उसके लिए तो Power हो नहीं हो यह तो डीपेंड करता है कि ब fearless इत्स ऩ教 मेरा चार मेरा गीमिंग्राफिक काड़ तो इस तरह से लग रहा है तो कि इसे मैं कैसे insert कर रहा हो इसे simply आप आप देख सकते में यहां पर यहां पर जैसे जैसे मैं इसके प्रेश करूंगा ओपर कि तरप आज यहांगी इस करना है और उसको fix कर देना इस तो screw fit करने के लिए आपको screw मिलेंगे और यहां पर कवर भी मिलेगा यहां पर screw और cover इस तरह से आपको यहां पर लगा देने वह तो एजी है screw और cover लगाना मतलब वह भी बच्चा भी लगा सकता है उसका कोई system को start करोंगे तो यहां पर windows update के साथ साथ इसके ड्राइवर भी इंस्टाल होंगे और इसके ड्राइवर के वारे में और भी डीटेल में जानकर रही चाहिए तो अब इसके ड्राइवर एंविडिया के website पे भी सर्च कर सकते वैसे विंडोज इसे ग्राफिक के साथ अपडेट कर लेता है, graphic driver automatic update होती है। इसे टाइम लगत अपडेट होने में drivers बागे लेकिन graphic card कैसे install करना है,क्यों install करना है आपके system में और मैं आपको बताओ की 1GB का ग्राफिक काड कितना कैपेबल होता है वन जीवी के ग्राफिक काड में आप ग्राफिक सौफ पर अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं लेकिन हाएंड वीडियो एडिटिंग जब आपको करना है मतलब जहां पर HD वीडियो जे या फिर 4K वीडियो जे तो उस टाइम पर आप जितना जी वी आप बड़ा होगे उतना जी वी आपका परमस बड़ने वाला है तो अगर आप सोच रहें कि एक गेमिंग पीसी बीड़्य करना हैं कर आप सोच रहें कि एक एक गाल्राफिक काड की मदद से वीडियो पूरा एकसपौर्ट कर लेता है तो आप comparison देख सकते कि आधा गंटा मतलब मेरा time कितना से हो रहा है एक बार मैंने तीन गंटे का वीडियो आपको पता है मैं बड़े वीडियो बनाता हूँ यह मेरा experience है दोस्तो लाइव experience मैंने आपको बता दिया आपका time कितना सेव करता है आपको समझ में होगा मुझे भी time सेव करना हो time is money दोस्तो सबको पता ही है तो यह बदाने के जरूरत नहीं तो बैसिकली ग्राफिक काड़ के बारे में यह था सब कुछ तो देखा आपने दो दोस्तों के साथ जरू शेयर कीजिए साथ ही मैं अगर आपको कुछ भी पूछना है तो कमेंट शेक्शन में जरूर लिग दीजिए गा और हमारी website और हमारा application learn more application description में लिंक दीए उससे डाउनलोड जरू कीजिए और कुछ नया सीखते रहेगा तो चलिए मिलते हैं अगले